आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। राष्ट्रपति चुनाव में एनडीए की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू आज और विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा 27 जून को भरेंगे नामांकन। प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन के तहत प्रथम चरण का मतदान कल। देश की एकमात्र महिला एनसीसी अफसर प्रशिक्षण अकादमी ग्वालियर में दीक्षांत परेड आज। और इंदौर में एक बस के खाई में गिरने से छह लोगों की मृत्यु, करीब पैंतालीस लोग हुए घायल। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए की राष्ट्रपति की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू आज नामांकन पत्र भरेंगी। वहीं राष्ट्रपति पद के विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा 27 जून को नामांकन पत्र भरेंगे। नामांकन पत्र भरने की आखिरी तारीख 29 जून है। यदि आवश्यक हुआ तो मतदान 18 जुलाई को कराया जाएगा और मतगणना 21 जुलाई को कराई जाएगी। श्रीमती मुर्मू ने कल नईदिल्ली पहुंचकर प्रधानमंत्री NARENDRAMODI, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, गृहमंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और भारतीय जनता पार्टी के अन्य शीर्ष नेताओं से मुलाकात की। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने एक ट्वीट में कहा कि समूचे भारत में सभी वर्गों ने राष्ट्रपति पद के लिए श्रीमती मुर्मू की उम्मीदवारी की प्रशंसा की है। श्री मोदी ने कहा है कि द्रौपदी मुर्मू के पास मूलभूत समस्याओं की समझबूझ और भारत के विकास की परिकल्पना है। प्रदेश में तीन चरणों में होने जा रहे त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन के तहत प्रथम चरण का मतदान कल शनिवार को सुबह सात बजे से दोपहर तीन बजे तक होगा। प्रथम चरण में जिन ग्राम पंचायत क्षेत्रों में मतदान होना है वहां कल से ही चुनावी प्रचार समाप्त हो गया है। अब इन क्षेत्रों में उम्मीदवारों के समर्थन सार्वजनिक सभा, रैली आदि नहीं किए जा सकेंगे। वहीं इन क्षेत्रों में मतदान समाप्ति के अड़तालीस घंटे पूर्व से मतदान समाप्ति तक शराब की दुकानें भी बंद रखने के निर्देश दिए गए हैं। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राकेश सिंह ने बताया है कि कल प्रथम चरण में बावन जिलों में एक सौ पंद्रह जनपद पंचायत की आठ हजार सात सौ दो ग्राम पंचायत में मतदान होगा। इस दिन सत्ताईस हजार उनचास मतदान केन्द्रों पर एक करोड़ उनचास लाख तेईस हजार एक सौ पैंसठ मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे। आज सभी मतदान दलों को मतदान सामग्री का वितरण किया जाएगा। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के विभाग bureau of outreach and communication BOC को अब केन्द्रीय संचार ब्यूरो के रूप में जाना जाएगा। सरकार ने मुख्यालय जोनल, क्षेत्रीय और फील्ड स्तर के कार्यालयों में बीओसी के नामकरण के बारे में गजट अधिसूचना जारी कर दी है। अधिसूचना के अनुसार मुख्यालय स्तर पर ब्यूरो का नाम सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन या केन्द्रीय संचार ब्यूरो होगा। वहीं प्रादेशिक और क्षेत्रीय स्तर पर इसके साथ प्रादेशिक या क्षेत्रीय कार्यालय लिखकर उस राज्य या क्षेत्र का नाम लिखा जाएगा। कुछ साल पहले तक इसे क्षेत्र प्रचार निदेशालय या डायरेक्टरेट ऑफ फील्ड पब्लिसिटी के नाम से भी जाना जाता था। मध्यप्रदेश हाईकोर्ट ने अन्य पिछड़ा वर्ग के ओबीसी आरक्षण मामले में सुनवाई 25 जुलाई तक के लिए बढ़ा दी है। इस बीच कोर्ट ने 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण पर पूर्व में लगी अंतरिम रोक को भी बरकरार रखा है। न्यायमूर्ति शील नागू की अध्यक्षता वाली युगल पीठ ने कल ओबीसी आरक्षण वाले मामले की सुनवाई की। इस दौरान राज्य शासन की ओर से पीएससी से जुड़े प्रकरणों में मॉडिफिकेशन पर बल देते हुए समय मांगा गया। कोर्ट ने मांग मंजूर कर ली। कल ओबीसी आरक्षण सत्ताईस प्रतिशत किए जाने की संवैधानिकता को चुनौती देने वाली बत्तीस याचिकाएँ और सत्ताईस फीसदी ओबीसी आरक्षण के समर्थन में दायर तीस याचिकाओं की सुनवाई हुई। देश में बीते चौबीस घंटों के दौरान कोरोना के अड़सठ नए मामले सामने आए हैं। प्रदेश में ये मामले सामने आए हैं, जबकि पैंसठ मरीज कोरोना संक्रमण से मुक्त हुए हैं। नए मामलों में इंदौर में तीस, भोपाल में ग्यारह, जबलपुर में सात, नर्मदापुरम में चार, ग्वालियर में तीन, दतिया, रायसेन, सागर और उज्जैन में दो दो नए संक्रमित मिले हैं। प्रदेश में अब सक्रिय प्रकरणों की संख्या चार सौ सत्तावन हो गई है। हालाँकि राज्य के बावन में से पच्चीस जिले पूरी तरह कोरोना संक्रमण से मुक्त हैं। इधर प्रदेश में कल चालीस हजार एक सौ छिहत्तर लोगों का टीकाकरण किया गया। इन्हें मिलाकर राज्य में अब तक वैक्सीन के बारह करोड़ एक लाख नौ हजार से अधिक डोज लगाए जा चुके हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। महिला एनसीसी अफसर प्रशिक्षण अकादमी ओटीए ग्वालियर में आज दीक्षांत परेड समारोह का आयोजन होगा। इस दौरान लेफ्टिनेंट जनरल और महानिदेशक एनसीसी गुरबीरपाल सिंह मुख्य अतिथि होंगे। दीक्षांत परेड में 112 महिला अधिकारियों को रैंक प्रदान की जाएगी। ग्वालियर रेलवे स्टेशन के समीप स्थित ये प्रशिक्षण अकादमी पूरे देश में एकमात्र ऐसा संस्थान है जहाँ महिला अफसर, सहायक एनसीसी अफसर और एनसीसी बालिका कैडेट्स अनुदेशक को प्रशिक्षण दिया जाता है। पर्यावरण संरक्षण के लिए मध्यप्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी अपने अधिकार क्षेत्र के सभी पंद्रह जिला मुख्यालयों पर कागज के बिल के स्थान पर ई बिल की व्यवस्था प्रारंभ करेगी। कंपनी के प्रबंध निदेशक अमित तोमर ने बताया है कि उपभोक्ताओं को ई बिल मीटर रीडिंग के समय ही मोबाइल पर जारी कर दिए जाएँगे। इन ई बिलों में भुगतान लिंक भी होगी, जिससे उपभोक्ता समय पर ऑनलाइन बिल जमा कर छूट का लाभ भी ले सकते हैं।
मातृभूमि की रक्षा के लिए आक्रमणकारी सेनाओं से वीरतापूर्वक युद्ध करते हुए अपने प्राणों का बलिदान करने वाली गोंडवाना गढ़ा मंडला की महारानी वीरांगना रानी दुर्गावती का आज चार सौ उनसठवां बलिदान दिवस है। इस अवसर पर जबलपुर में जिला प्रशासन और नगर निगम जबलपुर द्वारा संयुक्त रूप से वीरांगना की बारहा स्थित समाधि स्थल और भंवरतला में प्रतिमा स्थल पर समारोह आयोजित किया गया है। अब से कुछ ही देर बाद वीरांगना रानी दुर्गावती की समाधि पर पुलिस बल द्वारा सलामी, पुष्पांजलि और धावकों को मशाल सौंपी जाएगी। धावक दल इस मशाल को लेकर भंवरताल उद्यान पहुंचेंगे। यहां वीरांगना की प्रतिमा के समक्ष पुलिस बल द्वारा परंपरागत सशस्त्र सलामी दी जाएगी। इंदौर जिले के सिमरौल थाना क्षेत्र में भैरवघाट पर कल खंडवा जा रही एक बस अनियंत्रित होकर पलट गई और खाई में जा गिरी। इस हादसे में छह लोगों की मौत हो गई, जबकि करीब पैंतालीस लोग घायल हुए हैं। पुलिस ने घायलों को अस्पताल पहुंचाया और शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। बताया जा रहा है कि हादसे के वक्त बस तेज स्पीड में थी। ओवरटेकिंग की वजह से हादसा हुआ। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और उसने घायलों को अस्पताल पहुंचाया। इस बीच इंदौर के जिला कलेक्टर मनीष सिंह ने बताया है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी स्थिति का जायजा लिया और मृतकों के परिजनों को चार चार लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हजार रुपए देने की घोषणा की है। बेंगलुरू में मुंबई के साथ रणजी ट्रॉफी क्रिकेट फाइनल के तीसरे दिन आज मध्यप्रदेश अपनी पहली पारी में एक विकेट के नुकसान पर 123 रन से आगे खेलेगा। यश दुबे चवालीस और शुभम शर्मा इकतालीस रन बनाकर मोर्चा संभाले हुए हैं, जबकि हिमांशु मंत्री इकतीस रन बनाकर आउट हुए। इससे पहले कल मुंबई की पूरी टीम तीन सौ चौहत्तर रन बनाकर आउट हो गई। सरफराज खान ने सबसे ज्यादा एक सौ पैंतीस रन बनाए और यशस्वी जायसवाल अठहत्तर रन बनाकर आउट हुए। मध्यप्रदेश की ओर से गौरव यादव ने चार और अनुभव अग्रवाल ने तीन विकेट लिए। अब कुछ समाचार संक्षेप में। युवा कार्य और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर आज गुजरात के केवड़िया में शुरू हो रहे दो दिन के राष्ट्रीय सम्मेलन में राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के युवा कार्य और खेल प्रभारी मंत्रियों और सचिवों के साथ बातचीत करेंगे। इंदौर नगर निगम चुनाव में नाम वापसी के बाद अब महापौर पद के लिए उन्नीस और पिचासी वार्डो में पार्षद पदों के तीन सौ इकतालीस उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। राजगढ़ में निष्पक्ष और शांतिपूर्ण मतदान के लिए अनुविभागीय दंडाधिकारी और कार्यपालिका दंडाधिकारियों को संबंधित जनपद क्षेत्र में रिटर्निंग अधिकारी के सहयोग के लिए नियुक्त किया गया। खरगोन में कलेक्टर कुमार पुरुषोत्तम ने जिले के नागरिकों के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं। धार में सहायक जिला आबकारी अधिकारी धरमपुरी को अशिष्टता और अशोभनीय आचरण के आरोप में निलंबित कर दिया गया है। रतलाम में प्रेक्षक डॉक्टर अशोक कुमार भार्गव ने स्ट्रांग रूम का निरीक्षण किया और डिंडौरी में अनाधिकृत तौर पर बीज भंडारण और विक्रय करने वालों के खिलाफ प्रशासन द्वारा लगातार कार्रवाई की जा रही है। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए। नमस्कार।